तो झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र की शुरुआत शुक्रवार से होने वाली है, जहां सबसे पहले सर्वदलीय बैठक विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो की अध्यक्षता में हुई। शीतकालीन सत्र को लेकर क्या कुछ तैयारी है, इसकी पूरी कहानी बता रहे हैं हमारे संवाददाता अंजनी कुमार।
झारखंड विधानसभा का शीतकालीन सत्र की शुरुआत होने जा रही है और सत्र की शुरुआत को लेकर सबसे पहले सर्वदलीय बैठक आयोजित की गई विधानसभा अध्यक्ष के कक्ष में और विधानसभा अध्यक्ष की मौजूदगी में अध्यक्षता में बैठक हुई। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन मौजूद थे, नेता प्रतिपक्ष अमर बाउरी थे, राजद के विधायक सत्यानंद भोक्ता थे, माले के विधायक विनोद सिंह थे और आजसू के विधायक लंबोदर महतो थे। तो बैठक बेहतर तरीके से चले क्योंकि ये बैठक जो है, शीतकालीन सत्र जो है बाईस दिसंबर तक चलेगा और पूरे सत्र में राज्य हित को लेकर शांतिपूर्वक सत्र चले और इन चीज़ों को लेकर बैठक हुई और बैठक में कई किन कई मुद्दों पे बातचीत हुई। और सबसे बड़ा एक मुद्दा है जिस तरह से दिल्ली लोकसभा में हंगामा करते लोग घुसे, सुरक्षा का एक बड़ा सवाल उठा, उसी को लेकर के झारखंड विधानसभा में भी सुरक्षा के चाक चौबंद व्यवस्था करने की बात कही गई और ये भी बैठक में इन इन बातों को लेकर विधानसभा अध्यक्ष ने खुद संज्ञान लिया है और ये कहा है कि सुरक्षा को लेकर कहीं से कोई चूक होने नहीं दी जाएगी। विधानसभा का शीतकालीन सत्र काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है क्योंकि इन चार वर्षों में आप देखेंगे तो नेता प्रतिपक्ष के तौर पे अमर बाउरी की ये पहली विधानसभा का सत्र होगा और उनकी भूमिका महत्वपूर्ण होगी। और विधानसभा विधानसभा परिसर के अंदर ही नेता प्रतिपक्ष को भी एक केबिन दिया गया है, एक कक्ष मिला है जिसमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और तमाम आलमगीर आलम और खुद विधानसभा अध्यक्ष भी उस कक्ष तक गए। तो अब नेता प्रतिपक्ष की भी भूमिका महत्वपूर्ण होगी और ये कुल मिलाकर ये कहा जा रहा है कि राज्य हित में तमाम मुद्दों को लेकर विधानसभा में आवाज उठाई जाएगी। लेकिन पक्ष की बात हो या प्रतिपक्ष की बात हो, तमाम लोग अपने विधानसभा सत्र को लेकर पूरी तैयारी में जुटे हैं और इसी परिप्रेक्ष्य में जो है आज ये भारतीय जनता पार्टी की भी विधायक दल की बैठक है और झारखंड मुक्ति मोर्चा और गठबंधन सरकार की भी बैठक है। तो शीतकालीन सत्र जो है महत्वपूर्ण है क्योंकि पूरे राज्य की नज़र इस शीतकालीन सत्र पे रहेगी, तो सुरक्षा एक बड़ा मुद्दा भी रहेगा। और ये भी उम्मीद की जा रही है कि कल से जब सत्र की शुरुआत होगी, सत्र चलेगा तो कई कई मुद्दों को लेकर हंगामा भी होगा। जिस तरह से धीरज साहू का मामला हो या नौकरी का मामला हो, राज्य में लॉ एंड ऑर्डर का मामला हो, इन मुद्दों को लेकर नेता प्रतिपक्ष अमर बावरी ने कहा कि ये हमारे अहम मुद्दे होंगे। Samachar Plus के लिए कैमरामैन प्रशांत मित्रा के साथ अंजनी कुमार, रांची।